दोस्ते हम बात करेंगे Moonriver के Mover Coin के Price Moment के भारे में Entry Levels, Updated Levels और आने वाले दिनों में स्कॉइन के Target करेंगे Currently Coin 24.2 USD पर Trade कर रहा है एक अच्छी अपोस्टी वह आपिस से इस Coin के अंदर निकल के आ रही है जहां पर एक अच्छा Level है जहां से आप Buy करके Quick Profit Generate कर सकते हैं Short Term, Long Term में भी अपने Portfolio में स्कॉइन को Aid कर सकते हैं बात करें कौन साब के लिए Best Entry Points रहेंगे और आने वाली दिनों में स्कॉइन के Target कर रहेंगे इस ट्रेडर Long Term और Short Term के Perspective साब के इरियास पर नसरे बना रख सकते हैं दूसरा जिन्होंने इस Coin को Recent Breakout में उपर वाले लेवल पर Buy किया हुआ है वो Recovery का वेट कर रहे हैं उनका कितना टाइम में Recover होगा एक बड़ा Breakout कब तक देखने को मिलेगा औराल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में उससे पहले जो नए Invested Trader Market में आये हैं जिनको जादा Knowledge Experience नहीं है जो जली बाजी में स्टैव की गलतिया करते हैं उनके लिए हमने Premium Service Start की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके crypto queries, updated level signals share की जाएंगे और भी बहुत सारे benefits हैं तो जो भी अपनी crypto journey profitable start करना चाहते हैं crypto losses से बचना चाहते हैं वो इंस्टा पर DM करके जोईन कर सकते हैं इंस्टा की link वीडियो के description में है साथ ही हमारे telegram channel के link वी आपको description में मिल जाएगी जहाँ पर crypto से related कोई update और new share की जाती है 24.19 USD पर अभी ये coin trade कर रहा है अभी BTC में देखिए शाम का time हुआ है US market open हुआ है और US market के open होते ही BTC में और cryptocurrency market में fluctuation देखने को मिल जाती है जहाँ पर BTC थोड़ा बहुत डंप करता है जिसकी वैसे IELTS में भी pressure देखने को मिलता है और ये coin ने 23.74 का low बनाया हम daily के chart पर जाते हैं जहाँ पर recently इस coin ने एक बड़ा breakout लिया था 24, 25th of December को इस coin ने 44 USD का level try किया था उसके बाद में हमने इसकी price में बड़ा drop भी देखा और उस drop में is coin ने यहाँ 21 USD तक का low बनाया था फिर move किया और 31, 32 वाला level try किया फिर BTC में जो fluctuation हुई थी उस fluctuation में is coin ने 15.4 वाला level try किया फिर move किया और बार बार एक coin 31, 30, 32 को try कर रहा है जहाँ पर हमने अभी तक 20 दिन के अंदर इस coin में 3 बार quick 20, 20% का profit generate किया फर्स टाइम यहाँ पर देखे फर्सली तो यह 44 USD तक जब price गय थी वहाँ हमने आपको अच्छे कासे और safe level पर exit कर वाया जहाँ 34, 38 और 40 USD का हमाई target थे जहाँ पर आप exit हुए और आपने profit generate किया उसके second day में आपको aware भी किया था उस दिन भी aware किया था कि भाई entry अगर आप देख रहे हैं थोड़ा wait करना है जल्दी बाजी बिल्कुल नहीं करनी है हमें इस coin में अच्छी और safe level पर entry मिल जाएगी यह coin अच्छा कासर डंप करेगा क्योंकि बिनास futures में इस coin के listing होई है और listing के बाद coins जो मैं आपको previously 3-4 महिने से मैं analysis कर रहा हूँ coins में बड़ा drop देखने को मिलता है जो कि 50-60% का normal रहता है तो price हमने बताया था कि 25 से नीचे आ जाएगी जहां पर दो level की buying बताया थी 25 और 22 यहां buy किया 21 तक is coin ने लो बनाया था यहां देखें तो यह से पहले यहां is coin ने 21 का लो बनाया था इस 21 के लो के बाद हमने 25-22 पर buy किया quick target is coin ने 32 तक यहां वापस fluctuate किया था जिसमें हमने 20 से लेकर 25 को profit generate किया फिर उसके बाद भी हमने वीडियो शेर किया था जब कोई 28-30 गराउंड था तब भी हमने वापस बताया था भाई अगर देख रहे हैं तो वेट करिए 23 के नीचे वापस प्राइज आ जाएगी यह नॉर्मल यहनि कि मार्केट में इस कोई में जो breakout हुआ है उसके बाद में correction जो हो रहा है उसमें lower हाइस बन रहा है और वेट करिए हमें 25 से नीचे वापस मिल जाए जहां 23 और 20 की आपको को इंडरी रखनी हैं तो यह fluctuation हुई इसमें वो दोनों लेवर्स की बाइंग हुई और वापिस स्कॉइन थर्टी योस्टी को ट्राइ किया वहां हमने वापिस 20 से लेके 30 परसंट का को इक प्रॉफिट जनरेट किया फिर हमने वीडियो शेयर किया था थर्ड जन्वरी को फ्लक्शुएशन हुई थी हमारा वीडियो फॉर्थ को आ गया था जहां वापिस से हमने आपको बताया था भाई वापिस 20 थी और 20 की रखनी है जहां इसको अने 21 तक ड्रोप लिया था फिर हमने बाई किया फिर इस फ्लक्शुएशन में को ग्रेप किया फिर प्रॉफिट हमने जनरेट किया और अभी चार दिन पहले मैं आपको वापिस से वीडियो शेयर किया था 15 को की भाई बिल्कुल घवराना नहीं है यह नहीं सोचना है कि यह कोईन मूग कर रहा है तो आप नहीं इंट्री मिस्ट कर दी है या प्रॉफिट नहीं लिया है तो जल्दी बाजी में उपर वाले लेवल पर बाई कर लेंगे गलती बिल्कुल नहीं कर दी है बाई के लिए वेट करना है और वापिस एक 25 उसका राउन आ जाए गए जहां 25 युस्ती 25.5 की फर्स्ट इंट्री बताई थी मैंने और सेकंड इंट्री बताई थी 23 की तो भाई कमेंड करके जरूर बता दिया करें कि क्या आपने किया है हमारे वीडियो जो हम आपको रेगुलर बैसेस पर गाइड करते हैं आप के लिए किस टाइप से हल्पफुल रहते हैं आपने कहीं गलती तो भाई नहीं किया है क्योंकि हम यहां से कितना ही आपको बताएं फिर भी आपको लगता है जहां आप थोड़ा से इमोशनल हुए जहां आपने इमोशनल ट्रेट करना स्टार्ट किया वहीं आपको लोस हो गया और जिन्होंने इमोशनल ट्रेट करना स्टार्ट किया इमोशन पर आ गया है तो थोड़ी यह 25 पर नहीं जाएगा तो पहले ही यहाँ 25 पर इंटरी मिल गई थी हमने जो वीडियो शेर के उसके बाद भी और उसके बाद अभी 23.7 तक भी आ गया तो कमेंट करके ज़रूर बदाया करें अभी अगर टेकनिकली बात करें डेली के अंदर सपोर करें तो जो 25 पर इस कोई इनको प्रीवियस्ली रस्स एरिया था अभी पिछले पांच रिनोस इस कोई ने मोग करके उस लेवल को सपोर्ट बना लिया था तो अभी भी वो लेवल सपोर्ट है क्योंकि कल की क्लोजिंग में 25 से उपर देखने को मिली है और आज भी यह कोई वापिस मौ करके 25 से उपर चला जाएगा, यहाँ पर 25 से उपर इडिया को यह मेंटिन करेगा दूसरा important level क्या है, दूसरा important level है weekly के अंदर, weekly के रहेगा की इस वीक में और 25 से उपर में रहे 25 सूपर weekly closing करें तो वो support जो है वो एक confirm support level हो जाएगा और strong support level हो जाएगा और फिर price जो है वो इस type से 25 से नीचे जाने की chances कम रहेंगे तो पहले तो जिन्होंने buy किया है बहुत अच्छी बात है profits generate किया अच्छी बात है कि 25 पर अगर आई करते हैं तो second level की buying आपके 23 या उससे नीचे की रखेंगे तो जादा बेटर रहेगा second level आपको 22 की रख लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि मैं भी इस coin को expect कर रहा था कि 25 से नीचे कम ही chances रहेंगे लेकिन BTC ने आज भी धोका दे दिया और आज भी BTC ने 42,000 के राउंड में 42,300 के राउंड के राउंड ट्राइ किया तो second level की buying को को से सिय करना है कि जिन्होंने previously 25.5 पर first buy किया वो second level की buying को 22 पर shift कर देंगे और जो अभी buy करेंगे वो भी 25 first level और second level 22 रहेगा अगर 24.3 अभी वीडियो वोच कर रहे हैं तो अभी first level यहाँ buy करेंगे second 22 लगाएंगे लेकिन 25 से नीचे नीचे आप buy कर सकते हैं वीडियो माल लीजिए उस लोग late watch करते हैं तो वो भी buy कर सकते हैं 25 से नीचे नीचे एक अच्छा level रहेगा दो जोन के buying रहेगी देखिए यहाँ से जो fluctuation हो रही है यह 31, 32 तक जा रहा है इस fluctuation को grape करना है तो आपके लिए target वही रहेगा 30 USD पर sell करके profit generate करके फिर buying के लिए wait करें और जो short term long term के लिए hold करना चाहते हैं वो hold रखिए जो थोड़ा वोड़ wait कर सकती जोनोंने 34, 35, 40 USD पर buy करके रखा हुआ है वो recovery का wait करें और अपने buying price पर sell limit लगा कर रखें कितना wait करना पड़ सकता है मैं आपको बतादू तब जब तक यह coin 30 USD से उपर daily close नहीं कर लेता तब तक बहुत कम chance से कि coin उपर वाले level को try करे क्योंकि बार बार वहां से reject होरा फुर BTC के लिए इंपोर्ट हैने की at least 44,000 वाले level से उपर try करे तो इतना wait करना पड़ेगा time कितना लग सकता है almost one month भी लग सकता है थोड़ा बहुत उससे कम ज़्यादा हो सकता है इसके लावा जो भी नए इंवस्टर ट्रेडर मार्केट में आये हैं जिनको जादा knowledge experience नहीं है जो जल्दी बाजी में स्टाइब की बहुत सारी गलतिया करते हैं भाई request है आपकी capital रहेगी तभी आप लंबे टाइम तक trade कर पाएंगे capital गवा देंगे, कुछ भी नहीं बचेगा इसलिए हमारी premium membership में रोल करें वहाँ पर आपको proper guidance, proper strategy शेर की जाएगी signals, updated levels और भी बहुत सारे benefits हैं जो भी अपने crypto journey profitable start करना चाहते हैं crypto losses से बजना चाहते हैं वो इंस्टा पर DM करके join कर सकते हैं और हमारे telegram channel से भी जुड़ जाएए उसके description में link मिल जाएगी वहाँ पर crypto से related quick update new share की जाती है तो वहाँ पर भी आप join करिए इसके लावा यहाँ पर हम कोई fans advice नहीं दे रहे वीडियो से पर education purpose नहीं है ताकि आपको overall coins related knowledge जो उसके वीडियो अच्छा लगा है लाइक जरू करें चनको subscribe कर ले थैंक यू